दोस्तों स्वागत है आप सबका India's number one fantasy cricket guru YouTube channel पर। गाइस आज पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच में टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज स्टार्ट हो रही है, जिसका पहला मैच आज रात ग्यारह बजे खेला जाएगा। तो हम यहाँ पर बात करेंगे इस मैच के बारे में कि जब दोनों ही टीमें इस मैच को खेलने के लिए मैदान में उतरेंगी तो कौन सी कौन सी प्लेइंग इलेवन दोनों टीम्स की होगी, और साथ ही साथ आज आप इस मैच में जब टीम बना रहे हो तो कौन कौन से प्लेयर को आज आपकी फैंटेसी की टीम में होना चाहिए जिससे कि आप इस मैच में लाखों रुपये विन कर सको। दोस्तों आपको बताएं कि अभी तक ओडीआई सीरीज़ खेली जा रही थी, ये टी ट्वेंटी सीरीज़ है और दोनों ही टीम्स का स्क्वाड पूरे तरीके से चेंज हो चुका है, खासतौर पे इंग्लैंड का। इंग्लैंड के तो 90% प्लेयर्स चेंज हो चुके हैं जो ओडीआई सीरीज़ में खेल रहे थे, सारे के सारे बाहर हैं, और जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर थे जो रेगुलर खेलते हैं वो सारे के सारे वापस आ चुके हैं। तो अब ऐसे में जब इतने सारे चेंज हुए हैं दोनों ही टीम्स में, तो कौन-कौन से ऐसे प्लेयर हैं जो आज आपकी फैंटेसी की टीम में होने चाहिए, यही सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और आपको बताऊंगा कि आज आप एक विनिंग टीम कैसे बना लोगे। तो गाइस जितने भी लोग वीडियो देख रहे हो सबसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, रात को ग्यारह बजे मैच खेला जाएगा और अभी आप वीडियो देख रहे हो, आपके पास बहुत सारा टाइम है, तो प्लीज़ सिर्फ पंद्रह मिनट निकाल करके आप इस वीडियो को देख लीजिए। उसके बाद आप बड़े सुकून के साथ एक विनिंग टीम बना पाओगे। और अगर आपने वीडियो बीच में छोड़ दिया तो भाई बाद में बहुत पछताओगे, बहुत पछताओगे, बहुत पछताओगे जब हार जाओगे, बट उस टाइम पर कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो उम्मीद करता हूँ जितने भी लोग हैं सभी इस वीडियो को पूरा देखेंगे। और गाइस थोड़ा सा प्यार दे दीजिए जितने भी लोग वीडियो देख रहे हो। अगर आपने विन करना है, आपने किसी की दुआएं लेनी है, तो थोड़ा सा प्यार दे दीजिए। जो आप वीडियो देख रहे हो उसके नीचे लाइक का बटन है, उसको दबा दीजिए ताकि मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल सके और मैं आपके लिए इससे बेहतर प्रिडिक्शन कर सकूं। तो गाइस बात कर लेते हैं इस मैच के बारे में। रात को ग्यारह बजे मैच खेला जाएगा पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच में, और इंग्लैंड की जो प्लेइंग इलेवन होगी वो बहुत मजबूत होगी इस मैच में। तो मेरे हिसाब से 99% इस मैच को इंग्लैंड जीतने वाला है, तो उसी के अकॉर्डिंग हमने टीम बनानी है। अब बात करें ग्राउंड की, तो नॉटिंघम में ये मैच खेला जाएगा और नॉटिंघम की अगर हम बात करें तो गाइस यहाँ पर बारिश के चांसेस बहुत कम है, लगभग 15%। और पिच की बात करें तो भाई पिच जो है ना थोड़ी सी आपको ये न्यूट्रल विकेट दिखेगी, मतलब कि यहाँ पर आपको 160 के आसपास, 170 के आसपास टोटल दिखेगा और बाकी पेस और स्पिन दोनों को हेल्प मिलेगी यहाँ पर। आगे मैं आपको दिखा देता हूँ जो यहाँ पर टोटल 11 मैच खेले गए इंटरनेशनल मैचेस, 6 मैच बैटिंग वाली टीम ने और 5 मैच चेस करने वाली टीम ने जीते हैं, तो लगभग 19-20 ये रहा है। और उसके बाद एवरेज स्कोर देखें तो एक सौ चौवन का है। और अगर आप यहाँ पर स्कोरिंग पैटर्न देखोगे तो यहाँ पर आपको समझ में आएगा कि कितना स्कोर इस मैच में बन सकता है। देखिए एक एक देखिए, बिलो 150 यानी कि 11 मैच में 150 से कम कितने बार टोटल बनाए, 5 बार।
दो बार 150 से 170, दो बार 170 से 190 और दो बार 190 के ऊपर। सबसे ज़्यादा कितना बना है? 150 से नीचे। तो मतलब कि 160 165 के आसपास ही आपको यहाँ पर टोटल देखने को मिलेगा पहली इनिंग में। अब गाइस जो यहाँ पर डोमेस्टिक या टी ट्वेंटी लीग्स के मैचेस खेले जा रहे हैं, उनचास मैचेस खेले गए हैं, अट्ठाईस बैटिंग वाली टीम ने और बीस चेज करने वाली टीम ने जीते। और स्कोर एक सौ सड़सठ का है। बाकी रिसेंट मैचेस अगर हम यहाँ पर देखें, देखिए गाइस ये चीज़ आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर आपको ग्राउंड का पूरा पता चल रहा है कि ग्राउंड में क्या होने वाला है। पेसर्स बॉलिंग करेंगे तो क्या होगा, स्पिनर्स करेंगे तो क्या होगा, बैट्समैन कितने रन बनाएंगे, सारी चीज़ें आपको ये ग्राउंड की एक एक चीज़ आपको पता चल जाएगी। बस आप थोड़ा सा ध्यान से वीडियो देख लीजिएगा और प्लीज़ ये लाइक कर दीजिएगा। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर मैं आपको डिटेल में सारी चीज़ें बता रहा हूँ और प्रिडिक्शन करूँगा प्लेयर्स के बारे में। बाकी जो मेरी फाइनल टीम है, जिस टीम के साथ मैं विन कर रहा हूँ, वो आपको कहाँ पर मिलेगी? सिर्फ और सिर्फ Telegram पर। अभी मैं आपको अपना वैलेट बताऊं तो जो मेरे ओवरऑल जो वैलेट बैलेंस है, play spot, my fab eleven, game ji, real eleven, dream eleven, लगभग लगभग साढ़े तीन करोड़ रुपए मेरा वैलेट बैलेंस है। साढ़े तीन करोड़ रुपए ये सिर्फ वैलेट में है, जो बैंक में विड्रॉल कर चुका हूँ वो अलग है। तो अगर आपने मेरी तरह विन करना है तो गाइस बस ये वीडियो पूरा देख लीजिएगा और इसके बाद जब ये वीडियो ख़त्म हो जाए तो एक छोटा सा काम और कर दीजिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने Telegram ऐप का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram के बारे में क्यों बता रहा हूँ गाइस, यहाँ पर मैं आपको प्रिडिक्शन कर रहा हूँ। बाकी जो साढ़े दस बजे टॉस होगा इस मैच के लिए, टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम आएगी साथ मैं खेलता हूँ, वो सिर्फ और सिर्फ आपको Telegram पर मिलेगी। तो इस वीडियो को देखने के बाद Telegram ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे लिंक है, अगर लिंक से ज्वाइन ना हो तो आप Telegram पर सर्च करना at the rate F C G official, आपको चैनल मिल जाएगा। पाँच लाख के आसपास सब्सक्राइबर हैं, चार लाख नब्बे हज़ार के आसपास। आप वो जा करके चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, एकदम फ्री में टीम आपको वहाँ पर मिल जाती है। मैं बात कर रहा था मैचेस के बारे में। देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, चार मैचेस खेले गए हैं और ये नॉटिंघम का होम ग्राउंड है, तो चारों मैचेस में आपको नॉटिंघम दिखेगी और चारों के चारों मैच नॉटिंघम की टीम ने जीते हैं। अभी जो टी ट्वेंटी ब्लास्ट चल रही है इसमें देखिए लास्ट मैच खेला गया नॉटिंघम और यॉर्कशायर के बीच में, बारिश हुई थी और बारिश में यॉर्कशायर की टीम सात ओवर में साठ रन बना पाई। और आप नीचे देखिए साढ़े तीन ओवर में पैंसठ रन बना करके नॉटिंघम की टीम ने मैच जीत लिया। साढ़े तीन ओवर में पैंसठ रन। अब आप देख सकते हो कि मतलब कितनी स्पीड से रन बनाए हैं। बाकी जो विकेट गिरे हैं पहले इनिंग में गिरे हैं दो पेसर एक स्पिनर। और उसके पहले मैच जो है वो दो जुलाई को खेला गया नॉटिंघम और लीस्टरशायर के बीच में। इसमें लीस्टरशायर की टीम ने एक सौ चौवन बनाए, ऑल आउट हो गई। और उसके बाद नॉटिंघम की टीम ने छः विकेट से मैच जीत लिया मात्र अट्ठारह ओवर में। अब इस मैच में जो विकेट गिरे हैं आपको मैं दिखा देता हूँ। टोटल जो विकेट गिरे हैं पेसर्स को मिले हैं सात विकेट, पहली इनिंग में पाँच, सेकंड इनिंग में दो और स्पिनर्स को मिले छः विकेट। मतलब ज़्यादा फ़र्क नहीं है। जो मैं आपको बोल रहा था कि स्पिन वर्सेस पेस दोनों को लगभग बराबर की हेल्प यहाँ पर मिलती है। आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि सात विकेट पेसर और छः विकेट स्पिनर्स को मिले हैं। और उसके पहले मैच में आप देखिए सत्ताईस जून को नॉटिंघम की टीम ने एक सौ तिहत्तर बनाए और लंकाशायर की टीम एक सौ छियासठ बना पाई। और इस मैच में आप देखोगे पेसर्स को मिले पाँच विकेट, स्पिनर्स को मिले छः विकेट। अंदाज़ा हो रहा है ना आपको, इस मैच में स्पिनर्स को ज़्यादा मिले हैं, एक विकेट ज़्यादा मिला है। बाकी तेईस जून को जो मैच खेला गया इसमें जो विकेट गिरे हैं वो सारे के सारे पेसर्स को मिले हैं। माफ़ कीजिएगा, पाँच विकेट पेसर, तीन विकेट स्पिनर, और सारे के सारे जो विकेट गिरे हैं वो पहली इनिंग में गिरे हैं, क्योंकि जो वर्कशायर की टीम है उसने छियासी रन बनाए बीस ओवर में आठ विकेट के नुकसान पर, और नॉटिंघम की टीम ने सिर्फ छः ओवर में नब्बे रन बना करके मैच जीत लिया। तो यहाँ से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि कितना स्कोर बन सकता है, पेसर्स को कितने विकेट मिलेंगे, स्पिनर्स को कितने मिलेंगे, पहले इनिंग में कितने गिरेंगे और कितना स्कोर यहाँ पर चेज़ किया जा सकता है। आपको मैं थोड़ा सा अब बता देता हूँ। देखो यहाँ पर 160 के आसपास टोटल बनेगा और जिसको चेज़ भी किया जा सकता है। बाकी विकेट जो गिरेंगे पहले इनिंग में थोड़ा सा पेसर्स को ज़्यादा मिल सकते हैं, बाकी सेकंड इनिंग में स्पिनर्स अपनी टीम में रख लोगे तो आपको अच्छे खासे विकेट दिला सकते हैं। शादाब खान है, इमाद वसीम है, या फिर आप देख सकते हो पार्किंसन या फिर मोइन अली जो भी खेलता है, या आदिल राशिद, तो इनको आप ट्राई कर सकते हो। अगर आप पाँच बॉलर ले रहे हो तो तीन पेसर के साथ दो स्पिनर ट्राई कर सकते हो। बाकी आगे हम बात कर लेते हैं टोटल जो विकेट गिरे हैं उन्नीस पेसर और सोलह स्पिनर, मतलब सिर्फ तीन विकेट ज़्यादा मिले हैं पेसर्स को। आप रोज़ाना अगर वीडियो देख रहे होंगे तो आपको पता ही होगा कि स्पिन वर्सेस पेस में कितना डिफरेंस होता है, बट यहाँ पर नहीं है वो। अब गाइस आपको बता दूँ, आपका ये फ्री गिव अवे क्वेश्चन आ गया, बट इस वीडियो में कोई फ्री गिव अवे क्वेश्चन नहीं है। ये सिर्फ आप अपनी नॉलेज के लिए आंसर कर सकते हो, क्योंकि यार ये वीडियो स्पॉन्सर नहीं है। आपने इस वीडियो में प्रमोशन नहीं देखा होगा स्टार्टिंग में, तो स्पॉन्सर नहीं है, कंपनी पैसा नहीं दे रही है तो मैं कहाँ से पैसा दूंगा। तो इसलिए सिर्फ अपनी नॉलेज के लिए, अपने प्रिडिक्शन के लिए आप इस वीडियो में कमेंट करके बताइए कि आज बाबर आजम कितने रन बनाएंगे। क्या करना है, पहले वीडियो को लाइक करना है और हैशटैग्स यूज़ करते हुए आपने बता देना है कि बाबर आजम आज इतने रन बना सकते हैं। बाकी गाइस आगे बात करते हैं head to head overall matches की। तो पाकिस्तान हमेशा पीछे ही होती है इंग्लैंड की टीम से। पाकिस्तान ने पाँच और इंग्लैंड की टीम ने बारह मैच जीते हैं। और उसके आगे अगर हम हेड टू हेड बात करें, आखिरी जो मैच खेले गए थे वो सितंबर 2020 में खेले गए थे। पाकिस्तान की टीम ने 190 बनाए और इंग्लैंड की टीम एक बना पाई और पाकिस्तान ने ये मैच आठ विकेट से जीत लिया। मतलब कि जो last head to head match था, पाकिस्तान ने एक बड़ा टोटल बनाते हुए इंग्लैंड को हराया था। इस मैच में बाबर आजम ने इक्कीस, हफीज छियासी, इमाद छः रन एक विकेट, रऊफ़ एक, शाहीन दो। और इंग्लैंड की तरफ से टॉम बैंटन छियालीस रन, मोइन अली इकसठ रन एक विकेट, जॉर्डन दो विकेट, टॉम करन एक विकेट। तो ये परफॉर्मर रहे थे दोनों टीम्स की तरफ से। उसके पहले मैच इसी सीरीज़ में खेला गया तीस अगस्त 2020 को, उसमें पाकिस्तान की टीम ने एक सौ पचानवे बनाए और इंग्लैंड की टीम ने एक सौ निन्यानवे बना करके मैच पाँच विकेट से जीत लिया। देख रहे हो, पाकिस्तान ने दोनों मैच में 90 प्लस बनाए हैं, 190 प्लस, एक जीता एक हारा। मतलब कि पाकिस्तान अच्छी खासी बैटिंग कर लेती है। और ये दोनों मैच खेले गए थे बर्मिंघम में, मतलब इंग्लैंड में ही खेले गए थे। तो उम्मीद कर सकते हैं कि जिस तरीके से पाकिस्तान का ओडीआई में हाल हुआ था वैसा टी ट्वेंटी में नहीं होगा। तो इस मैच में सेकंड जो मैच है इसमें फ़खर ने छत्तीस बनाए, बाबर ने छप्पन बनाए, हफीज़ ने उनहत्तर बनाए। हफीज़ दोनों मैच में अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। हालांकि इस वक्त हफीज़ पी पी एस एल में कुछ खासी फॉर्म में नहीं है। उसके बाद शदाब ने तीन विकेट निकाले और रऊफ़ को दो विकेट मिले। इधर से बैरिस्टो चौवालीस, मलन चौवन, मॉर्गन छियासठ, जॉर्डन एक, टॉम करन एक और राशिद दो। टॉम करन, जॉर्डन, राशिद और उसके अलावा आपके पास यहाँ पर डेविड विले, ये कुछ इंपॉर्टेंट बॉलर्स हैं। बाकी बैटिंग में आपके पास डेविड मलान है, जेसन रॉय हैं, जॉस बटलर हैं, ये इंग्लैंड की तरफ से काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। ये 2019 का मैच है, इसमें फिर से बाबर ने पैंसठ बनाए, इमाद को एक विकेट, अठारह रन, शाहीन एक विकेट, हसन एक विकेट। इधर से मॉर्गन सत्तावन, टॉम करन एक, जॉर्डन एक। जॉर्डन को आप हर मैच में देख रहे हो। और फिर उसके पहले सात सितंबर 2016, 2016 बहुत पहले चला गया तो इसके बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। भाई गाइस, सब प्लेयर वाइज अगर हम देखें तो जॉस बटलर अच्छी खासी फॉर्म में थे, श्रीलंका के अगेंस्ट भी एक मैच खेला, अड़सठ नॉट आउट बनाए, टी ट्वेंटी ब्लास्ट में भी ठीक कर रहे थे। बाकी जॉनी बेयरस्टो श्रीलंका के अगेंस्ट गजब की फॉर्म में फिफ्टी बनाई। उसके पहले टी ट्वेंटी ब्लास्ट में एक सौ बारह, बयासी, सड़सठ, चौंतीस, मतलब भाई बरस रहा है बंदा। अब जॉनी बेयरस्टो के साथ एक प्रॉब्लम है, मैं आपको बता दूं। देखिए जैसा पिछला मैच रहा था, मैंने आपको बताया था कि अगर इंग्लैंड चेस करे तो आप बैन स्टॉक को मत लेना, तो मैंने बैन स्टॉक को नहीं लिया, मैंने बैन स्टॉक की जगह पर रिजवान को लिया पिछले मैच में। और भाई आपने देखा बैन स्टॉक कितने बना पाया, इकतीस बत्तीस, और रिजवान ने बनाए अस्सी रन। तो यही चीज़ है, क्यों बोल रहा हूँ, अगर जॉनी बेयरस्टो पहले बैटिंग करती है इंग्लैंड की टीम तो आप जॉनी बेयरस्टो को ज़रूर टीम में रख लीजिएगा। अगर चेज़ करती है तो ये ओपनिंग नहीं करते हैं टी ट्वेंटी में, इतना मैं आपको बता दूं। ओपनिंग करेंगे जेसन रॉय, जॉस बटलर, तो आप जॉनी बेयरस्टो को ड्रॉप करके लिविंग स्टोन या फिर आप डेविड मलान को पिक कर सकते हो। डेविड मलान टी ट्वेंटी के नंबर वन बैट्समैन है, भले आपको कुछ बड़ा करते हुए ना दिखे हो वनडे सीरीज़ में, लेकिन जो उनकी आखिरी इनिंग है टी ट्वेंटी में वो छिहत्तर रन की रही है। यान मॉर्गन, पता नहीं क्यों ये डेरेन सेमी बनते जा रहे हैं यान मॉर्गन, ना बैटिंग ना बॉलिंग ना कुछ। इंग्लैंड का अगर आप देखोगे जेसन रॉय ठीक ठाक फॉर्म में थे श्रीलंका के अगेंस्ट, और जो टॉम बैंटन टी ट्वेंटी ब्लास्ट खेल के आ रहे हैं और सेकंड लास्ट मैच में सेंचुरी बनाई है। उसके बाद लियाम लिविंगस्टोन है, इन्होंने श्रीलंका के अगेंस्ट ठीक ठाक किया था, दो विकेट निकाले प्लस में दोनों मैच में रन भी बनाए। और मोइन अली एक मैच खेला, सात रन एक विकेट। उसके पहले आप देखोगे लेविस, देखो लेविस का आप देख रहे हो ये टी ट्वेंटी ब्लास्ट में अच्छा परफॉर्म कर रहे थे और पाकिस्तान के अगेंस्ट इन्होंने वनडे सीरीज़ में भी अच्छा परफॉर्मेंस किया, तो उसका इनाम इनको मिल सकता है, उनको प्लेइंग इलेवन में जगह बन सकती है। उसके बाद जैक बॉल है, अच्छा कर रहे हैं टी ट्वेंटी ब्लास्ट में, बट शायद इनको चांस नहीं मिल पाया जॉर्डन की वजह से। आदिल राशिद ये one of the best bowler हैं टी ट्वेंटी के, और श्रीलंका के अगेंस्ट इन्होंने प्रूव भी किया है, पहले दो मैच में चार विकेट निकाले। उसके बाद डेविड विल्ले दो मैच खेले श्रीलंका के अगेंस्ट, तीन विकेट निकाले और टी ट्वेंटी ब्लास्ट में हर मैच में दो विकेट तीन विकेट ले रहे थे। बाकी उसके बाद आप देखोगे क्रिस जॉर्डन श्रीलंका के अगेंस्ट तीन मैच तीन विकेट, पाकिस्तान के अगेंस्ट जो रिसेंट की मैच है उनमें अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है। साकिब महमूद, देखिए साकिब महमूद के मेरे हिसाब से चांसेस कम है, बट साकिब महमूद का परफॉर्मेंस कहता है कि आप साकिब महमूद को खिलाइए। क्यों? देखिए पीएसएल में बंदा हर मैच में दो विकेट तीन विकेट दो विकेट तीन विकेट, टी ट्वेंटी ब्लास्ट में हर मैच में दो विकेट तीन विकेट चार विकेट, पाकिस्तान के अगेंस्ट हर मैच में तीन विकेट दो विकेट चार विकेट। मतलब क्या है साकिब महमूद? अगर आप फिर भी ड्रॉप कर रहे हो तो भाई आप अपने टैलेंट को, जो यंग जो प्लेयर है उनको आप डीमोटिवेट कर रहे हो। इधर टॉम करन ने ठीक ठाक है बट उतना अच्छा नहीं था टी ट्वेंटी लास्ट में। मैट पार्किंसन ये लगभग हर मैच में विकेट निकाल रहे थे। अब गाइस प्लेइंग इलेवन की बात करें तो इसमें देखोगे जॉस बाटला, जेसन रॉय, जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये दोनों ओपनिंग करेंगे। उस बाद डेविड मलान है, Jonny Bairstow, Eoin Morgan, Liam Livingstone, Lewis आज खेल सकते हैं। उसके बाद डेविड विलियम है, जॉर्डन है, टॉम करन है और प्लेयर नहीं खेलता है तो। देखिए जॉस बटलर, रिजवान ये कंफर्म मेरी टीम में होंगे। अगर मैं तीसरे विकेट कीपर के लिए जाऊंगा तो फिर जॉनी बेयरस्टो, और अगर मैं जॉनी बेयरस्टो को लूँगा तो मैं शायद हफीज़ को ड्रॉप कर सकता हूँ, और मैं हफीज़ को ड्रॉप करूँगा तो यहाँ पर मैं लेविस की यहाँ पर इमाद वसीम को लूँगा। तो ये आप देख ही रहे हो। लेकिन फ़िलहाल जो मेरी टीम है उसमें David Malan, Jason Roy, Jos Buttler ये टॉप थ्री इंग्लैंड की तरफ से हैं। पाकिस्तान की तरफ से तीन बैट्समैन लिए हुए हैं, रिजवान है, बाबर आजम है, हफीज़ है।
बॉलिंग में डेविड विल्ले, जॉर्डन, अगर आप चाहो तो डेविड की जगह पर यहाँ पर या तो टॉम कुरन या तो आप आदिल राशिद, इनमें से किसी को पिक कर सकते हो। मैंने पाकिस्तान की तरफ से हसन अली और हारिस रऊफ़ को लिया हुआ है, आप चाहो तो शाहीन आफरीदी को पिक कर सकते हो, बट मैं थोड़ा सा हारिस रऊफ़ पे ज़्यादा भरोसा दिखा रहा हूँ। और ये जो मेरी टीम है, ये जब पाकिस्तान पहले बॉलिंग करती है तब ये टीम है, अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करती है तो फिर मैं हारिस यहाँ पर सीधे सीधे इमाद वसीम के साथ चला जाऊँगा, समझ रहे हो आप, क्योंकि हारिस को ले रहा हूँ मैं डेथ में बॉलिंग कराने के लिए। और कोई भी टीम होती है जो पहले बैटिंग करती है वो ज़्यादा विकेट देती है डेथ ओवर्स में, तो इसलिए अगर इंग्लैंड पहले बैटिंग करेगी तो मैं हारिस रऊफ़ के साथ जाऊंगा, अदरवाइज़ मैं इमाद वसीम और शादाब खान में से किसी एक को पिक कर लूँगा, ठीक है। या फिर मैं जॉर्डन, डेविड विल्ले और टॉम करन, इन तीन के साथ बॉलिंग में जा सकता हूँ और लेविस यहाँ पर इमाद वसीम को ले सकता हूँ। तो ये आप समझ सकते हो किस तरीके से मैं टीम बना रहा हूँ। तो गाइस ये हो गई मेरी टीम। अब उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से एक बहुत अच्छी टीम बनाने में हेल्प मिलेगी। बाकी आपको बता दूँ कि ये स्मॉल लीग की टीम थी, ग्रैंड लीग की टीम आप थोड़ा सा रिस्क लेकर बना सकते हो। और जिन लोगों ने अभी तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छा लगा होगा। बाकी अगर आपने अभी तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है और आपको मेरी फाइनल टीम चाहिए, क्योंकि आपको मैंने बताया कि मैं बहुत सारे चेंज इस टीम में कर सकता हूँ, तो अगर आपको मेरी फाइनल टीम चाहिए और अच्छा खासा अमाउंट विन करना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाएं टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, एकदम फ्री है और फ्री में आपको टीम मिलेगी। अगर लिंक से ज्वाइन ना हो तो Fantasy Cricket Guru, जो इस टेलीग्राम, जो इस यूट्यूब चैनल का नाम है वही Telegram Channel का भी नाम है, Fantasy Cricket Guru. लेकिन यूज़र नेम आपको सर्च करना पड़ेगा। यूज़र नेम क्या है, at the rate FCGofficial. चार लाख नब्बे हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर हैं, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। धन्यवाद।